बरेली में इज़त नगर्थाना श्वेत्र के गाउं में आज सुबा उस वक्त सिर्फ ठवल हो गया जब भूसे से भरी ट्रॉली को गली में खड़ा करने को लेकर दो पक्षों में लाठी डंडे चल गया जहां सुचना पर पहुची पुलिस ने दोनों पक्षों को इलाज के लिए जला स्वताल भेज दिया साथी तहरीत के अधार पर जाज परताल शुरू कर दी है दरसल घटना शहर के इज़त नगर्थाना श्वेत्र के अड़ोपुरा जहांगिरी गाउं की है जहां के रहने वाले रमेश ने बीती शाम भूसे से भरी ट्रॉली को गली में खड़ा कर दिया जिसका परोसी मंगली यादव ने विरोध किया था लेकिन असुबा तक भी रमेश ने गली से टॉली नहीं अटाए जिसको लेकर परोसी मंगली यादव से रमेश की कहा सुनी हो गई और दोनों पक्षों में लाटी डेंडे चलने लगे जिससे रमेश उसके तीन बेटे भाई हरपाल और पिता मोती राम गंभी रुप से घायल हो गई वहीं दूसरे पक्ष के मंगली सिंग और उसका बेटा लक्षमर यादव घायल हुए हैं वहीं सुचना पर पहुची पुलिस ने दोनों पक्षों के घायलों को जिला स्पताल भिजवाया है घायल रमेश ने बताया कि उनके पडोसी ने भूसे से भरी ट्रॉली गली में नहीं लगने दी जिसको लेकर विवाद हुआ था जिसमें मंगली यादव ने उनके परिवार के लोगों के साथ बेरहमी से मार बीट की जिसमें कई लोग घायल हुए हैं वहीं घायल लक्षमर ने कहा कि रमेश ने उनके घर के सामने भूसे से भरी ट्रॉली खड़ी कर दी जिसे हटाने के लिए कहा तो हमला कर दिया तो उसके बाद गाली गलोथ किया था तो लड़ाई रूती तो तो जो जो आए हैं तो तीन लोग हमारे आई हैं पिता जी के हमारे भाई हर्पाल के पिता जी का कि नाम है अपके मोतिराम औभाई कहा थैसे कोण को रुश्बर कौन कौनों लोगते हुँ सभी लोगित हैं यादव चार पान तो लोग यह मंगनी और फॉलिबलस कि ऐस में प्रेहीन प्रेणे में लेक्र85-खाने कर नगिकर और मेरे सर में मार दिया और राज कुमार राज कुमार और हरपाल सी और हरिश सींग और रमेश सींग ये चाड़ लोग थे तो अड़कर जागी किसा था ना इजन नगर और में वाकिन KKO है से तो भाज राज कुमार दिंगizin को लाज़ी आ तो दिया फा